नमस्कार, आपका स्वागत है thinq 360 पर। मेरा नाम है लोकेंद्र किलानोत। Bharatiya Janata Party का प्लान rajasthan सामने आ चुका है। प्लान है कि कैसे भी करके जाटों को कंट्रोल में कर लो तो सियासत की चाबी दूर नहीं है। लेकिन जाट कहते हैं कि मामला एक नंबर की कुर्सी का है। वो एक नंबर की कुर्सी है मुख्यमंत्री की कुर्सी। याद कीजिए, इसी साल 5 मार्च को Jaipur में आयोजित हुए Jat Mahakumbh में Rameshwar Dudi का वो बयान कि कोई भी पार्टी आपको नंबर एक वाली कुर्सी पर नहीं बिठाएगी। लेकिन हर बार की तरह इस बार भी ऐलान तो साफ हो चुका है कि बीते 70 सालों में अब बहुत हुआ, Jat समाज को अब CM की कुर्सी चाहिए। लेकिन वह कुर्सी आखिर देगा कौन? एक तरफ Congress है जहां Ashok Gehlot के सामने सबकी appeal पूरी तरह से खारिज है, दूसरी तरफ है भाजपा जहां ले देकर एक satish poonia का नाम चलता था, लेकिन प्रदेश अध्यक्ष पद से विदाई के बाद Jat समाज के अरमानों पर पूरी तरह से पानी फिर गया है। लेकिन ये अरमान एक बार फिर से उफान मार रहे हैं और इन सब की वजह प्रधानमंत्री Narendra Modi की सीकर में 27 जुलाई को आयोजित होने वाली रैली बन रही है। पहले यह रैली नागौर के खरनाल में आयोजित की जा रही थी, लेकिन आनन फानन में जगह सीकर कर दी गई। प्रधानमंत्री की रैली की जगह को अचानक से बदल देने के आखिर मायने क्या है, चर्चा तो इस बात पर भी होनी चाहिए। आप 1999 की atal bihari vajpayee की sikar rally को याद कीजिए। उस रैली ने rajasthan में भाजपा की सियासत को बदल कर रख दिया। कहा जाता है कि उस समय Jat समाज अब तक Congress को ही अपनी राजनीतिक पार्टी मानता था। atal bihari vajpayee की उस रैली ने राजनीति के दरवाजे भाजपा में जाटों के लिए खोल कर रख दिए थे। इससे पहले दिग्गज Jat नेता परसराम मदेरणा को rajasthan का मुख्यमंत्री ना बनाए जाने को लेकर Congress के लिए Jat समाज में एक कसक थी। उस चुनाव को अब तक Jat समाज याद करता है कि बस वह एक मौका था जब कोई Jat का बेटा नंबर वन की कुर्सी पर बैठ सकता था, लेकिन दिल के अरमा आंसुओं में बह गए और फिर Jat समाज को भी समझ आ गया कि अब Congress के अलावा राजनीति के दूसरे विकल्पों पर भी विचार कर लेना चाहिए। लिहाजा जाटों के इस असंतोष को भाजपा ने बखूबी लपक लिया और अगले ही चुनाव में जब वसुंधरा राजे के नेतृत्व में भाजपा ने चुनावी बुगुल फूंका तो Jat समाज की बहू के नाम पर जाटों ने दिल खोलकर भाजपा की झोली भर दी। उसके बाद लगातार गहलोत और वसुंधरा युग में एक बार फिर से Jat समाज में असंतोष पनपने लगा है और अब बात चलती है कि एक नंबर की कुर्सी पर तो Jat मां की कोख से पैदा हुआ नेता ही बैठना चाहिए। इसे क्या समझा जाए? वही सीकर, वही देश का प्रधानमंत्री, वही rajasthan का Jat समाज, वे ही subhash maharia अब फिर से भाजपा में लौट आए हैं।
क्या कोई जिन्न निकलने वाला है? क्या फिर से Jat समाज में पनपे असंतोष को भाजपा लपकने की तैयारी कर चुकी है? कुछ नहीं कहा जा सकता, क्योंकि सियासत में कुछ भी हो सकता है। इस रैली की घोषणा के साथ ही पूर्व प्रदेश अध्यक्ष satish poonia का भी नंबर भाजपा ने डायल कर दिया है। पूनिया को भाजपा अब बराबर भाव दे रही है। यहां तक कि भाजपा की कुर्सी और पोस्टर से गायब हुए satish poonia अब कम से कम पोस्टर तक तो वापस लौट आए हैं। प्रधानमंत्री की sikar rally के लिए जो पोस्टर लॉन्च हुआ है, उस पोस्टर में satish poonia को तवज्जो देना इस बात का साफ संकेत है कि Jat समाज को साधने के लिए भाजपा कोई बड़ा दाव चलने की तैयारी कर चुकी है। लेकिन उसके बाद भी सवाल तो यही है कि बिना हनुमान के ये संजीवनी लाकर देगा कौन? मैं बात नागौर सांसद hanuman beniwal की कर रहा हूं। भाजपा छोड़िए, बेनीवाल तो Congress के लिए भी सिरदर्द बने हुए हैं। अब तक सवाल अनसुलझा है कि हनुमान rajasthan की संजीवनी किसके लिए लाने वाले हैं। कहते हैं कि इन दिनों बेनीवाल भाजपा से कुछ खफा खफा नजर आते हैं। हमलावर तो बेनीवाल rajasthan के मुख्यमंत्री ashok gehlot पर भी रहते हैं, लेकिन समीकरण बिठाने में ashok gehlot की जादूगिरी का कमाल कुछ अलग ही है। दिग्गज Jat नेता rameshwar dudi को इन दिनों ashok gehlot गाते हुए देखा जाता है और अब तो उन्हें इलेक्शन कमेटी में मेंबर भी नियुक्त कर दिया है। ashok gehlot के तर्कस में govind singh dotasra हैं, जिन्हें अपने जिले में तो कम से कम Jat मतदाताओं में थोड़ा बहुत कारगर माना जा सकता है। इसके अलावा भी ashok gehlot के पास तमाम Jat नेताओं की एक लंबी फौज है, लेकिन भाजपा के पास आखिर क्या है? हालांकि subhash maharia वापस भाजपा में लौटे तो हैं, लेकिन वो जमाना अलग था जब महरिया की तूती बोला करती थी। ले देकर एक satish poonia, जिनकी चुनाव से पहले ही प्रदेश अध्यक्ष पद से छुट्टी कर दी। Jat समाज को तो satish poonia की प्रदेश अध्यक्ष पद से छुट्टी भी खटकने लगी है। जैसे ही satish poonia की अध्यक्ष पद से विदाई हुई, उसके तुरंत बाद Jat समाज ने भाजपा के इस फैसले पर तीखी प्रतिक्रिया व्यक्त की थी। अब वही satish poonia इस रैली के बहाने भाजपा की मुख्यधारा में लौट रहे हैं। न केवल पूनिया की पोस्टर पर वापसी हुई है, बल्कि राजनीतिक जानकारों का मानना है कि प्रधानमंत्री की इस रैली में satish poonia को एक बड़ी भूमिका में रखा जाएगा। खैर, rajasthan की सियासत है, ये Jat सियासत है और आने वाले विधानसभा चुनाव में Jat सियासत किस करवट बैठने वाली है, इसके बारे में फिलहाल तो कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन एक बार फिर से rajasthan का Jat समाज बड़े स्तर पर मांग करने लगा है कि rajasthan का मुख्यमंत्री Jat होना चाहिए। rajasthan से जुड़े तमाम मुद्दों को जानने और समझने के लिए जुड़े रहिए thinq 360 के साथ। धन्यवाद।